नमस्कार दोस्तों, हम लोग Eduteria के द्वारा निकाला गया सामान्य अध्ययन के 7500 प्लस एमसीक्यू का प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर 127 एवं 128 देखेंगे। काफी अच्छे प्रश्नों का संग्रह है, डायरेक्ट एग्जाम में आने की संभावना है, इसलिए आप इसे पूरा जरूर देखिए। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है और इसका सही आंसर होता है पादपों के हरे भाग में। क्या है? पादपों के हरे भाग में होता है। बीज किसके बिना अंकुरित हो सकता है? बीज किसके बिना अंकुरित हो सकता है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, पर्याप्त पर्याप्त प्रकाश अगर नहीं भी रहेगा तो भी अंकुरित हो जाएगा। एबोनाइट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एबोनाइट के संदर्भ में तो यह यह एक यौगिक है जिसमें एक तिहाई सल्फर और एक तिहाई रबर का मिश्रण होता है। एटीसीएच हार्मोन स्रावित होता है, आंसर हो जाएगा सी, पीयूष ग्रंथि से, पीयूष ग्रंथि से। मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित है? मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, तीन भागों में। पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया कहलाती है, और इसका आंसर हो जाएगा ए, ब्रेलिंग। क्या है? ब्रेलिंग। टॉक्सिकोलॉजी का संबंध किसके अध्ययन से है? टॉक्सिकोलॉजी का संबंध किसके अध्ययन से है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, विषों से है। टरबाइन व डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा सी, मैकेनिकल ऊर्जा। चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उसमें निम्न में से किसकी मात्रा अधिक होती है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, निकेल की। तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृतियां क्या कहलाती है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, नक्षत्र मंडल। आदर्श वोल्ट मीटर की प्रतिरोधकता क्या होती है? आदर्श वोल्ट मीटर की प्रतिरोधकता क्या होती है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, अनंत। निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है तो ऑक्सीटोसिन संश्लेषित मधुरक, एस्पार्टेम संश्लेषित रबर, नियोप्रीन विशिष्ट रबर, रेयॉन रूपांतरित स्टार्च। तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, रेयॉन जो है रूपांतरित स्टार्च जो है ये सुमेलित नहीं है। पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने का कारण क्या है? इसका है प्रतिक्रिया। कोशिका के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? तो सर्वप्रथम कोशिका की खोज रॉबर्ट कोच द्वारा की गई थी, ये सही नहीं है। या किसी जीव की सूक्ष्मतम जीवित रचना है, सही है। सबसे छोटी कोशिका जीवाणु कोशिका है तथा सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा है, ये सही है। यानी आंसर जो हो जाएगा चौदह के बी हो जाएगा। सेफ्टी माचिसों के शीर्ष में होता है और इसका आंसर हो जाएगा लाल फास्फोरस होता है। जो किनारे किनारे पे लगा होता है वो क्या होता है? ये दोनों तरफ जो लगा होता है वो लाल फास्फोरस होता है। निम्न में कौन सा तत्व उत्कृष्ट गैस का उदाहरण है? उत्कृष्ट गैस का जो है उदाहरण है और इसका आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हीलियम।
कागज बनाया जाता है, कागज बनाया जाता है पौधे के सेल्यूलोज से। निम्नलिखित मिश्र धातु तथा उसके संगठन का सही मेल बताइए, सही मेल बताइए। तो डच मेटल जो है तांबा एवं जस्ता का आंसर जो हो जाएगा 18 के बी हो जाएगा। विश्वव्यापी महान आर्थिक मंदी किस वर्ष आई थी? विश्वव्यापी महान आर्थिक मंदी आंसर हो जाएगा ए उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। किसी व्यक्ति के वास्तविक जीवन स्तर का आकलन किया जा सकता है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रति व्यक्ति आय के द्वारा। आय तथा उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? आय तथा उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? और इसका आंसर हो जाएगा बी प्रत्यक्ष संबंध है। पृथ्वी के विभिन्न स्थल रूपों जैसे पर्वत, घाटी, पठार और मैदानों का निर्माण किन प्रतिक्रियाओं के परिणाम स्वरूप है? और इसका आंसर हो जाएगा बी आंतरिक और बाह्य प्रक्रिया के कारण। देश में किन तीन वर्षों की अवधि को योजना अवकाश के रूप में मनाया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर तक। जैव उर्वरक कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा बी एजोस्पिरिलम। क्या है? एजोस्पिरिलम जो है जैव उर्वरक है। उत्तर पूर्वी मानसून से किस प्रदेश में वर्षा होती है? उत्तरी पूर्वी मानसून से किस प्रदेश में वर्षा होती है? और इसका आंसर हो जाएगा ए तमिलनाडु में। निम्न में कौन सा जोड़ा जो है वो गलत है? कौन सा जोड़ा जो है वो गलत है? बांदीपुर अभ्यारण्य कर्नाटक में सही है, सरिस्का अभ्यारण्य राजस्थान में सही है, अन्नामलाई अभ्यारण्य तमिलनाडु में सही है, पेरियार अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में गलत है। ये कहाँ है? तो केरल में है। आंसर हो जाएगा 26 के डी हो जाएगा। सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा बी गोविंद सागर झील। निम्नलिखित में से भारत के किस शहर को शून्य मील केंद्र के नाम से भी जाना जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नागपुर। झूम कृषि किससे संबंधित है? तो यह है स्थानांतरण कृषि से सी। बालतोरो हिमनद स्थित है, सही जवाब हो जाएगा ए काराकोरम पर्वतमाला में। अकाल तख्त का निर्माण किसने किया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो गुरु हरगोविंद। मेहरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किस वंश के समय स्थापित किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ए गुप्त वंश। कर्म का सिद्धांत किस दर्शन से संबंधित है? और यह संबंधित है मीमांसा से। समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में किसका लेख मिलता है? और यह लेख मिलता है जहांगीर का। वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था और इसका सही जवाब हो जाएगा ए अलाउद्दीन खिलजी। अलवारो संतों का आविर्भाव निम्नलिखित में किस आधुनिक राज्य से हुआ है? अलवार संतों का आविर्भाव निम्नलिखित में किस आधुनिक राज्यों से हुआ है? और इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी तमिलनाडु। रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गान जन गण मन सर्वप्रथम जनवरी 1912 में किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो ये प्रकाशित हुआ था भारत भाग्य विधाता से, भारत भाग्य विधाता से। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कहाँ जातीय सरकार गठन किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा सी तामलुक।
निम्न में से कौन लीडर समाचार पत्र के संस्थापक थे? और इसका आंसर हो जाएगा सी, मदन मोहन मालवीय। यदि किसी अवर न्यायपालिका ने किसी विषय पर अपना निर्णय दे दिया हो तो उच्चतर न्यायपालिका किस रिट को जारी कर निर्णय को रद्द कर सकती है और मामले को अपने पास मंगा सकती है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, उत्प्रेषण। लोकसभा के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? तो लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 555 होती है, ये सही कथन सही नहीं है, तो ये जो है वो सही नहीं है। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों के प्रबंधन में भागीदारी सुनिश्चित की गई? और इसका आंसर हो जाएगा डी, अनुच्छेद तैंतालीस ए। संविधान और विधि के परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण का शपथ ग्रहण करते हैं, और इसका आंसर हो जाएगा बी, राष्ट्रपति। संविधान की प्रामाणिकता संसद से ज्यादा है क्योंकि, और इसका आंसर हो जाएगा संविधान यह बताता है कि संसद कैसे बनाई जाए और उसे कौन सी शक्तियां प्राप्त होगी। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया? तो यह पारित किया गया था 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। अकबर की गुजरात विजय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा जो है वो असत्य है? कौन सा जो है वो असत्य है? तो इस अभियान में मिर्जाओं ने अकबर का साथ दिया था, ये जो है असत्य है। अकबर पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में गुजरात पर अधिकार किया था, सही है। काम्बे में अकबर ने पहली बार समुद्र को देखा था। इस समय पुर्तगालियों ने समुद्र कर वर्चस्व स्थापित कर लिया था, ये तीनों जो है सही है। अशोक मेहता समिति के सिफारिशों में निम्न से कौन शामिल नहीं था? और इसका आंसर हो जाएगा सी, किसी स्तर पर कोई आरक्षण का प्रावधान नहीं होना चाहिए। केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में सदस्यों का अनुपूरक प्रश्न पूछने का अधिकार किस अधिनियम के माध्यम से मिला था? तो ये मिला था भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ से। नेक्स्ट देखते हैं, करगम तथा कबलतम लोकनृत्य का संबंध किस राज्य से है? करगम तथा कबलतम लोकनृत्य, और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु। पोचमपाद परियोजना किस नदी पर स्थित है? सही जवाब हो जाएगा डी, गोदावरी पर है। क्या है? गोदावरी पर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 128 के पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन प्रति इकाई सबसे अधिक ऊष्मा की मात्रा देती है? प्रति इकाई सबसे अधिक ऊष्मा की मात्रा देती है, आंसर हो जाएगा सी, एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट जो है सबसे शुद्ध कोयला भी है। निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? तो विटामिन सी रोगों से लड़ने में सहायक होता है, ये कथन जो है असत्य है। विटामिन ए त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखता है, सही है। विटामिन बी वन घाव बनने में सहायक है, सही है। विटामिन डी हमारे अस्थियों के लिए उपयोगी है, ये तीनों सही है। प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों का विभाजन किसके कारण होता है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, प्रकाश का परिक्षेपण के कारण। निम्नलिखित में से आंखों का कौन सा भाग उसके विशिष्ट रंग के लिए उत्तरदायी होता है? इसका सही जवाब हो जाएगा डी, परितारिका। क्या है? परितारिका। डायलिसिस की विधि निम्नलिखित में किसके अक्रिय हो जाने की स्थिति में प्रयोग में लाई जाती है? आंसर हो जाएगा बी, ब्रिक। भोजन नली की दीवार के संकुचन एवं विस्तार संचलन को कहते हैं, और ये कहते हैं संचलन, पेरिस्टाल्टिक संचलन। पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? आंसर हो जाएगा ए, घनत्व। रक्त स्राव को रोकने के लिए आमतौर पर किस एल्युमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, पोटास एलम। अरक्तता किसकी कमी के कारण होता है? अरक्तता, आंसर हो जाएगा सी, फॉलिक एसिड। एकमात्र पक्षी कौन है जो पीछे की ओर उड़ता है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, गुंजन पक्षी। क्या है? गुंजन पक्षी। निम्न में से किसे अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है? अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है और ये कहा जाता है मेंडल को। निम्न में से कौन सा धातु तथा उनके अयस्कों का सही मेल नहीं है? सही मेल जो नहीं है। काल्वेराइट सोना का सही है, मेलेकाइट तांबा का सही है, मेलेराइट यूरेनियम का गलत है, स्मेल्टाइट कोबाल्ट के सही है। आंसर जो हो जाएगा बारह के सी हो जाएगा, यह अयस्कों का सही मेल नहीं है। उत्प्रेरक वह पदार्थ है जो, आंसर हो जाएगा अभिक्रिया के दर को बढ़ाता है। कैटलिस्ट क्या करता है? अभिक्रिया के दर को बढ़ाता है और यह घटाता है, दोनों है, लेकिन यह दर को बढ़ाता है। आंसर जो हो जाएगा उत्प्रेरक क्या करता है? दर को बढ़ाता है, ए हो जाएगा। दहन कैसी प्रक्रिया है? दहन कैसी प्रक्रिया है? इसका आंसर जो हो जाएगा रासायनिक प्रक्रिया है। निम्न में से कौन सा एक आभासी बल का उदाहरण है? तो आभासी बल का उदाहरण है अपकेंद्रीय बल। बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा। ये वर्ग कौन से थे? तो ये थे स्त्रियां एवं शूद्र। दो वर्गों को स्त्रियां एवं शूद्र। किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण किया गया था? आंसर हो जाएगा बी, पल्लव राजवंश। सुविख्यात कोहिनूर हीरा कहाँ के खान से प्राप्त किया गया था? सुविख्यात कोहिनूर हीरा कहाँ के खान से प्राप्त किया गया था? ये प्राप्त किया गया था गोलकुंडा के खान से। किसका अपने समकालीन मुगल बादशाह से मिलान गलत है? तो आइए देखते हैं। राणा सांगा अकबर गलत है, पृथ्वीराज चौहान, मोहम्मद गौरी, जुझार सिंह, शाहजहां, जसवंत सिंह, औरंगजेब, ये तीनों सही है। आंसर हो जाएगा ए। अकबर द्वारा किए गए सुधारों का सही मेल कौन सा है? सही मेल जो है वो कौन सा है बताना है। तो मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उनासी ईस्वी में, जजिया कर समाप्ति पंद्रह सौ चौसठ में, ये दोनों सही है और ये गलत है। आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, बीस के ए। वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करता था? तो हरविजय सूरी। आंसर हो जाएगा इक्कीस के डी। अंग्रेजों ने निम्नलिखित स्थानों पर जिस क्रम में अपने व्यापार केंद्र स्थापित किए उनका सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले सूरत, फिर मद्रास, फिर बंबई, फिर कलकत्ता। आंसर हो जाएगा बाईस के सी। नादिर शाह के आक्रमण के समय दिल्ली का शासक निम्न में से कौन सा था? तो ये था मोहम्मद शाह। कौन था? मोहम्मद शाह। उपन्यास नील दर्पण का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? नील दर्पण का सही जवाब हो जाएगा बी, मधुसूदन दत्त। मधुसूदन दत्त। गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षाएं निम्न में से कौन सी है? कौन सी महत्वपूर्ण शिक्षाएं हैं? तो वो है सत्य और अहिंसा, सी। भारत सेवक समाज की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा किस वर्ष की गई थी? तो यह किया गया था उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। किस देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है? किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, प्राकृतिक संसाधन, बाजार का आकार और पूंजी निर्माण, ये सभी में से आंसर होगा डी उपयुक्त सभी। घटिया वस्तु के संबंध में मांग की आय सापेक्षता कैसी होती है? और ये होती है ऋणात्मक। कौन सा कर केवल राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है? सही जवाब है ए, मनोरंजन कर। भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? तो यह आधारित है समाजवादी व्यवस्था पर। मध्यरात्रि का सूर्य का क्या अर्थ है? तो यह अर्थ है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। निम्नलिखित में कौन सा सौर परिवार से संबंधित नहीं है? आंसर हो जाएगा डी, निहारिका। बृहत्तर यानी ग्रेटर हिमालय का दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम जो है वो क्या है? हिमाद्री है। क्या है? हिमाद्री जो है वो दूसरा नाम है। कुल्लू घाटी किसके बीच स्थित है? कुल्लू घाटी तो ये स्थित है धौलाधर एवं पीर पंजाल। भारत की जलवायु पर निम्नलिखित में किसका प्रभाव नहीं पड़ता है? ये प्रभाव नहीं पड़ता है महासागरीय धाराएं का। भारत में निम्न में से किस नदी को खुला नाला कहा जाता है? खुला नाला कहा जाता है तो यह कहा जाता है यमुना को। मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण कहलाता है, यह कहलाता है एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा ए, प्रस्तावना। हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? आंसर हो जाएगा बी, यूएसए। कोई राज्य उन अधिकारों द्वारा जाना जाता है जिन्हें वह बनाए रखता है, यह कथन किसका है? तो कथन है बी, लॉस्की का। किसका? लॉस्की का। निम्न में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं? तो भाग नहीं लेते हैं विधानसभा में मनोनीत किए गए सदस्य जो है वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। संसद के दोनों सदनों के चुने हुए सदस्य, विधानसभा के चुने हुए सदस्य, दिल्ली एवं पुडुचेरी के विधानसभा के चुने हुए सदस्य, ये तीनों भाग लेते हैं। नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, सांसद। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में। अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना का सुझाव किस आयोग ने दिया था? सही आंसर हो जाएगा ए, सरकारिया आयोग। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की कार्य अवधि कितनी होती है? तो होती है दो वर्ष होती है। भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है और ये उदाहरण है ग्राम सभा का। जिला न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो की जाती है राज्यपाल को। भारत में प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? तो उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। प्रायद्वीपीय भारत में सिंचाई का अधिकतम प्रमुख साधन है और वो साधन जो है वो कौन सा है? तो तालाब है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस तो मनाया जाता है इक्कीस फरवरी को। ये था एडुटेरिया वस्तुनिष्ठ सामान्य अध्ययन के पचहत्तर सौ प्लस बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।